Hello friends, myself Dr. Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे बड़ी ही एक कॉमन समस्या जो कभी ना कभी आपको भी हुई होगी, किसी फ्रेंड को या फैमिली में, वो है ईयर वैक्स प्रॉब्लम। दोस्तों, बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए bell icon को प्रेस करना एंड Youtube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे अनेक आने वाले ENT से रिलेटेड वीडियोस आपको समय-समय पे मिलते रहें। दोस्तों, ईयर वैक्स एक बड़ी ही कॉमन समस्या है। जो हमारा ईयर जो गॉड ने बनाया है, जो हमारा ईयर के कैनाल है उसके अंदर जो हमारा ईयर ड्रम होता है, जिसको हम पर्दा बोलते हैं, उसके आगे जो पार्ट है जो बाहर खुला हुआ है, इसको हम ear canal, external auditory canal, ये कैनाल हम बोलते हैं। दोस्तों, इस कैनाल के अंदर की स्किन पे कुछ ग्लैंड्स होती हैं, सेबेशियस ग्लैंड्स होती हैं, सेरोमिनस ग्लैंड्स होती हैं, वो जो है वो, अ, वैक्स का सीक्रेशंस करती हैं, सीबम का सीक्रेशंस करती हैं। दोस्तों, आपको ये जान के बड़ा, अ, लगेगा कि वैक्स बनना मैंडेटरी है। ये जो वैक्स बनता है, इस वैक्स में एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी होती है। बाहर के जो डस्ट है, वायरस हैं, बाहर के जो बैक्टीरिया हैं वो ट्रैप होते हैं। और ये एक गॉड ने दोस्त, दोस्तों गॉड ने एक सिस्टम बनाया है कि वैक्स बनता है और ऑटोमेटिकली वो बाहर आ जाता है। बट दोस्तों, whenever use more and more earbud, pen, pencils, अगर आप ईयरबड्स बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, चाबी से ईयर को क्लीन करते हैं, ठीक है ना, पेंसिल से आपको क्लीन करते हैं, तो दोस्तों जो गॉड ने बनाया हुआ जो उसका सिस्टम है वो डिस्टर्ब हो जाता है। सो, धीरे धीरे क्या है, ईयर के अंदर वो वैक्स है वो एक्यूमुलेट हो जाता है एंड आपको धीरे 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 हियरिंग लॉस और कॉन्सिक्वेंटली बाद में जो है कई सारे सिम्टम्स होते हैं। अगर आपको ईयर वैक्स है तो और जो सिम्टम्स हैं वो क्या होगा, डिक्रीज हियरिंग होगा। दूसरा, बहुत बार कान में सही सही की आवाज़ भी आने लगती है। बहुत बार अगर आप जैसे आप बारिश का जो मौसम होता है उसमें ईयर वैक्स में जैसे ही वो पानी जाता है तो वो स्वेल हो जाता है एंड बहुत बार कंटिन्यू जो है लंबे समय तक वैक्स रहता है, उसके कारण उसमें फंगल इन्फेक्शन भी डेवलप हो जाता है। एंड कैनाल में कई बार क्या है पेन, अमूमन जो पेशेंट जो डॉक्टर के पास आता है वो पेन के कारण आता है या उसको सडन जो है ईयर ब्लॉकेज की फीलिंग को लेके आता है। दोस्तों, जब पेशेंट ईयर वैक्स की प्रॉब्लम के साथ आता है तो ये डिपेंड करता है उसका जो ट्रीटमेंट है। बहुत बार ईयर वैक्स बहुत ज़्यादा नहीं है, कम है, तो उसको ओपीडी में जो है वो सक्शन मशीन से, सक्शन से उसको एंडोस्कोपिक दूरबीन से क्लीन कर दिया जाता है। दोस्तों, बहुत जगह अभी भी क्या है कि जो ईयर में पानी लेके और उसको सिरिंजिंग मेथड से उसको जो है एक वाटर जेट से उसको प्रेशर दिया जाता है, वैक्स बाहर आ जाता है। लेकिन वो अभी जो है वो थोड़ा सा क्रूड मेथड है, क्योंकि उसमें बहुत बार पेशेंट के अगर ईयर में कोई पर्दे में पहले कोई होल है या परफोरेशन है, या बहुत बार पेशेंट को वर्टाइगो या चक्कर भी आ जाते हैं। इसलिए जो बेस्ट जो है उसका जो क्लीनिंग का सिस्टम है वो एंडोस्कोपिक मेथड है। दूरबीन से दोस्तों उसको अंदर देख लिया जाता है, मॉनिटर पे उसको चेक कर लिया जाता है और दूरबीन में जो है उसी वैक्यूम की सहायता से उसको निकाल दिया जाता है। आपको दर्द नहीं होता, पेशेंट्स को भी पता लगता है कि क्या हो रहा है, और आपको जो है अगर कोई आपके पर्दे में इंजरी है, पहले की प्रीवियस कोई होल है, तो उसको भी पेशेंट्स को दिक्कत नहीं होगी। सो एंडोस्कोपिक जो ईयर वैक्स क्लीनिंग का साधन है वो दोस्तों सबसे बेस्ट मेथड है। एंड बहुत बार क्या है कि हार्ड है, इम्पेक्टेड है, तो उसमें पहले ईयर ड्रॉप डाल के और उसको सॉफ्ट किया जाता है। दोस्तों बहुत बार लोग जो है वो उसमें जो है सरसों का तेल या ऑयल गर्म करके भी डालते हैं, बट दोस्तों ध्यान रहे कि ये जो वैक्स को जो अपन डिजोल्व करने के लिए जो डालते हैं उसके बाद उसको निकलवाना ज़रूरी है, क्योंकि हमने जो वो ऑयल गर्म करके डाला उससे तो वो सॉफ्ट हो गया, बट एटलीस्ट उसको निकालना अपनी कैनाल से ज़रूरी है, जब भी हमें रिलीफ मिलेगा। सो दोस्तों I hope this information regarding the ear wax problem is useful for you. You can share this information to your family, friends and colleagues just to create awareness about the earwax problem. And if you have any query then you can put on my comment box, so I reply for that. Thank you.